हेलो स्टूडेंट, प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूँ सभी फिट होंगे। बच्चों, आज की इस वीडियो में हम लोग exercise 12b का क्वेश्चन नंबर 6 और उससे आगे जितने भी क्वेश्चन पॉसिबल हो सकेंगे सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। प्रीवियस वीडियो मैंने आपको क्वेश्चन नंबर 5 तक समझाया था। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखे या अगर आपको आगे क्वेश्चन के सॉल्यूशन चाहिए ना, तो सारे वीडियोज़ के लिंक आपको ऊपर आई बटन में भी मिल जाएंगे और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसमें हमें कहा जा रहा है कि इन the given figure, यहाँ पर जो फिगर बन रहा हुआ है इसमें A B D fifty four degree का है, ये देखो, और जो बी सी डी है वो 43 डिग्री का है। आपको A C D, B A D और बी डी ए फाइंड करना है। तो ए सी डी कौन सा होगा? ए सी डी ये नीचे में जो बन रहा है ये हो जाएगा। बी ए डी कौन सा होगा? तो बी ए डी ये वाला एंगल हो जाएगा। और बी डी ए तो बी डी और ये, ये कंप्लीट जो एंगल यहाँ पर बन रहा है ना, ये पूरा का पूरा ये हमारा बी डी ए कहलाएगा। तो ये एंगल अपने को फाइंड करना है, ये तीनों एंगल। आइए कॉपी में समझते हैं कैसे फाइंड करेंगे। तो देखो, सबसे पहले तो मुझे लगा था कि इसमें हम लोग क्या करेंगे, क्वाड्रेटिक वाला हमारा जो क्वाड्रेटिक सर्कल होता है उसका यूज़ करेंगे, लेकिन साइक्लिक क्वाड्रेटिक जिसे कहा जाता है, लेकिन यहाँ पर उसकी जरूरत नहीं है। साफ साफ मुझे दिख रहा है कि अगर हम लोग यहाँ पर ध्यान दें तो ये जो मेरा ए डी एक सेगमेंट हो जाएगा और ए डी के ऊपर वाला यानी ए डी जो है कॉर्ड हो जाएगा, नीचे वाला एक सेगमेंट हो गया, ऊपर का एक सेगमेंट हो गया। तो यहाँ पर जो एंगल बनेगा और यहाँ पर जो एंगल बनेगा वो दोनों सेम सेगमेंट के एंगल कहलाएंगे, क्योंकि हम लोग देखो ए से लेकर ऐसे लाइन गया हमारा, डी से हमारा ऐसे लाइन आया, इसको ऐसे सीधा कर दो, इसको ऐसे सीधा कर दो, तो ये एंगल और ये एंगल क्या हो गया हमारे सेम सेगमेंट के एंगल हो गए, जिसके बारे में मैंने आपको पिछले वाले आ, क्या बोलते हैं वीडियो में बताया था इंट्रोडक्शन में, जिसमें मैंने आपको डिटेल में समझाया था कुछ रूल्स वगैरह जो हमारे आ, सर्कल के अंदर अप्लाई होते हैं। तो इसका मतलब ये है कि ये वाले और ये वाले एंगल हमारे क्या होंगे, इक्वल होंगे। तो ये एंगल का नाम क्या है, इसका नाम है ए बी डी। तो यहाँ पर आप लिखोगे एंगल, या फिर पहले तो ये बता देना ए डी जो है कॉर्ड है, यहाँ पर लिखना है ऐसे ए डी is chord, ठीक है। ए डी को अगर अपन कॉर्ड ले लेते हैं तो ऊपर के ये जो पार्ट है पूरा एक सेगमेंट हो गया और नीचे का एक सेगमेंट हो गया, तो ये और ये जो है ये सेम सेगमेंट में आ जाएंगे। तो इसमें आप लोग ऐसे डायरेक्ट लिखोगे कि जो ए बी डी हमारा एंगल है, एंगल ए बी डी वो इक्वल हो जाएगा हमारे इस वाले एंगल के ए सी डी के, एंगल ए सी डी के, और दोनों की जो लेंथ हो जाएगी यानी दोनों का जो मेजरमेंट हो जाएगा वो 54 डिग्री का हो जाएगा। ये एंगल जो मेरा ना ये 54 डिग्री का है, ओके। और क्यों है, क्योंकि यहाँ पर ये भी आप लोग मेंशन कर देना कि angles, angles in same segment, हमारे सेम सेगमेंट में एंगल्स हैं और हम जानते हैं कि सेम सेगमेंट जो एंगल होते हैं वो आपस में इक्वल होते हैं। तो एक तो हमारा आसानी से निकल गया ए सी डी वाला। अब दूसरा देखते हैं बी ए डी सेकेंड वाले में। तो इसके लिए आप लोग क्या करो, बी ए डी देखो पहले तो है कहाँ पर, बी ए डी यहाँ पर हमारा एंगल बन रहा है। तो अब हम लोग क्या करेंगे, ये जो बी डी है ना इसको कॉर्ड ले लेंगे। तो अगर बी डी कॉर्ड ले लो तो ये वाला एंगल और ये वाला एंगल दोनों सेम सेगमेंट में आ जा रहे हैं, तो इसका मतलब ये दोनों आपस में इक्वल होंगे। यहाँ पर फिर से इस तरीके से लिखना है आप लोग कि B D is chord, B D हमारा अगर एक कॉर्ड है तो उस कंडीशन में हमारा ये जो बी सी डी जो एंगल है, एंगल बी सी डी वो इक्वल हो जाएगा हमारे एंगल बी ए डी के, क्योंकि दोनों सेम सेगमेंट में और दोनों की जो वैल्यू होगी वो 43 डिग्री की हो जाएगी। ये वाला जो हमारा एंगल है ये 43 डिग्री का हो गया। कितना सिंपल था पहला दूसरा क्वेश्चन सॉल्व करना। इसका थर्ड वाला भी आसानी सॉल्व हो जाएगा। थर्ड वाले में हमको बी डी ए फाइंड करना है, ये वाला एंगल फाइंड करना है। तो कुछ नहीं, देखो हमारा ए डी बी जो एक ट्रायंगल बन रहा है ना, उसमें हम लोग एंगल सम प्रॉपर्टी लगा करके दो एंगल अपने को दिया हुआ है, थर्ड वाला एंगल निकाल लेंगे। देखो इस तरीके से इसको ऐसे लिखो, in triangle A D B, A D B में हमारा angle A plus angle B और प्लस एंगल डी, इसी का नाम अपने को ए डी बी दिया हुआ है ना क्वेश्चन में, ये जो सॉरी बी डी ए जो दिया हुआ है उसको मैं शॉर्टकट में डी लिख दिया हूँ। तो तीनों का जो सम होता है 180 डिग्री होता है। एंगल ए में हमारा 43 डिग्री बन रहा है, बी में हमारा 54 डिग्री बन रहा है और प्लस में हमारा एंगल डी इक्वल टू 180। इन दोनों को प्लस करके ट्रांसफर करो तो आपका जो डी का वैल्यू निकल जाएगा। चलिए जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइए कि जो डी का वैल्यू है वो कितने डिग्री का निकल रहा है। अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व करने। So the question number 7 is in the adjoining figure, ये जो आपको फिगर दिख रहा है इसमें डीई जो है कॉर्ड है पैरेलल है वो डायमीटर एसी का। ये देखो डीई, और ध्यान रखना एसी कौन सा भाई, अच्छा हाँ ये जो मेरा डीई ये वाली लाइन है और एसी ये वाली लाइन, ये दोनों आपस में पैरेलल हैं। बस इसी चीज़ को आपको ध्यान में रखना, इसी से हमारा ये क्वेश्चन बनेगा। अब हमसे बोल रहा है कि इसमें ओ जो है सेंटर है और एक जो एंगल सी बी डी बन रहा है ना यहाँ पर, ये 60 डिग्री का है, तो सी डी ई फाइंड कीजिए। ये जो एंगल है इसे अपने को फाइंड करना है। आइए मैं आपको जल्दी से कॉपी में समझाता हूँ कैसे फाइंड करेंगे। तो देखो सबसे पहले तो हमारे पास ये जो 60 डिग्री का एंगल दिया हुआ है, तो ये भी जो होगा मेरा ये भी 60 डिग्री का होगा, क्योंकि अगर हम लोग इसको एक सेगमेंट ले लें तो ये दोनों हमारे सेम सेगमेंट में बन रहे हैं। जैसे अगर हमारा सी डी एक सेगमेंट है तो यहाँ पर ये बन रहा है एंगल और इधर सी वाले से ये वाला हमारा एंगल बन रहा है, तो दोनों सेम सेगमेंट में है। तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे कि हमारा जो एंगल सी बी डी है, एंगल सी बी डी वो इक्वल है हमारे एंगल डी ए सी के, एंगल डी ए सी का इक्वल है। तो दोनों की जो वैल्यू होगी वो यहाँ से 60 डिग्री निकल करके आ जाएगी। एक ये एंगल अपने को पता चल गया। दूसरा यहाँ पर देखो अपने को निकालना कौन सा एंगल है, ये एंगल निकालना है ना, हम लोग धीरे धीरे वहीं तक पहुंच रहे हैं। अब उसके बाद देखो यहाँ पर जो मेरा एंगल बन रहा है ये कहाँ बन रहा है, तो ये हमारे सेमी सर्कल के इधर बन रहा है। अगर मेरा एसी जो है डायमीटर है, इसका मतलब कि एसी के इधर वाला जो हमारा पार्ट है, आधा जो चांद दिख रहा है आपको, ये इस तरीके से यहाँ से यहाँ इस तरीके से ये हमारा सेमी सर्कल हो जाएगा और ऊपर का ए बी सी इधर एक सेमी सर्कल हो जा रहा है। तो सेमी सर्कल में जब कभी भी कोई एंगल बनता है, यहाँ पर देखो ए से लेकर के यहाँ आया और सी से इधर से लेकर के यहाँ पर आया, तो ये जो एंगल होता है हमेशा वो राइट एंगल होता है, 90 डिग्री का एंगल होता है। इसके बारे में मैंने आपको इंट्रोडक्शन वाले पार्ट में समझाया था। तो यहाँ पर आप लिखोगे डायरेक्ट कि ए डी सी जो है हमारा एंगल ए डी सी वो है 90 डिग्री का। क्यों है? क्योंकि हमारा एंगल सेमी सर्कल में है, तो एंगल इन सेमी सर्कल, ठीक है, इस तरीके से हमारा इतना हो गया। अब देखो हमारा ये वाला एंगल और ये एंगल अपने को पता चल गया, अपने को तो ये निकालना था। तो अब इसको कैसे निकाल लें, तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, वो वाला थ्योरम यूज़ करने वाले हैं। हमें क्या पता है कि कभी भी अगर दो पैरेलल लाइंस होती हैं उसको एक ट्रांसवर्सल ऐसे कट करता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो एंगल होता है और यहाँ पर जो एंगल होता है, ये दोनों आपस में अल्टरनेट इंटीरियर एंगल कहलाते हैं और दोनों हमेशा इक्वल होते हैं। तो हम लोग देखो ये वाला एंगल, इसके अपोजिट में कौन सा है, ये वाला एंगल है, तो ये और ये एंगल जो होंगे ना आपस में इक्वल होंगे। तो अब ये एंगल हम लोग फाइंड कर सकते हैं क्या, तो बिल्कुल कर सकते हैं। हमारा जो ए सी डी जो ट्रायंगल बन रहा है इसमें दो एंगल हमें पता है, तीसरा वाला अगर हम लोग निकाल लेंगे तो ये पता चल जाएगा, और जितना का ये होगा उतना ही का ये भी होगा। तो इसमें आप लोग लिखो in triangle A C D, triangle A C D में हमारा एंगल, ये देखो मैं शॉर्टकट में नाम लिख रहा हूँ, अगर आपके टीचर बोलेंगे कि नहीं शॉर्टकट में नहीं लिखना है तो पूरा नाम लिखना है, इसका नाम डी ए सी लिखना, इस वाले का नाम ए सी डी लिखना, इस टाइप से नाम लिखना। मैं शॉर्ट में लिख रहा हूँ angle A plus angle C और प्लस एंगल डी, ये तीनों का जो सम होगा 180 डिग्री होगा। एक अपने को पता ही है 60 डिग्री है, सी का नहीं पता अभी निकालना है, और प्लस में डी का 90 डिग्री हमको पता है, डी यानी कि ये वाला एंगल इक्वल टू साइड में 180 डिग्री, तो 60 और 90 हो जाएगा 120, 120 को उधर ट्रांसफर करेंगे तो 180 में से वो माइनस हो जाएगा, तो 180 में से 120 जब माइनस होगा तो आ जाएगा हमारा 60 डिग्री। तो एंगल सी जो है, यहाँ पर जो एंगल बन रहा है जिसका नाम ए सी डी है, मैं इस बार इसका पूरा नाम ही लिख देता हूँ, ए सी डी जो है वो 60 डिग्री का बन रहा है। अब यहाँ पर आप लोग लिखोगे कि हमारा जो एंगल ए सी डी है वो इक्वल है हमारे इस वाले एंगल के, जिसका नाम हमें क्वेश्चन में सी डी ई दिया हुआ था, एंगल सी डी ई के, और दोनों का जो वैल्यू होगा वो 30 डिग्री होगा। और ये दोनों एंगल आपस में इक्वल क्यों है वही बता दो कि आपस में ये दोनों अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स हैं, क्योंकि ए सी और डी ई जो थे दो पैरेलल लाइन थे और ये यही जो ट्रांसवर्सल कट कर रहे हैं ना, तो उससे ये दोनों एंगल बन रहे हैं, इसीलिए इसको आपको यहाँ पर लिखोगे alternate interior angles, interior angles. तो यहाँ पर आपका क्वेश्चन सॉल्व होता है। देखो कितना सिंपल है, तो बस आपको अगर बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर है तो आपसे सारे क्वेश्चन ऐसे ही सॉल्व हो जाएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। तो देखो क्वेश्चन नंबर 8 में हमें एक स्टार टाइप से यहाँ पर फिगर बनाकर दिया हुआ है। इसमें कहा जा रहा है कि ये जो हमारा फिगर है सामने में ना, इसमें सी डी जो है एक पैरेलल है डायमीटर ए बी का। ये देखो सी डी जो कॉर्ड है ये ए बी के पैरेलल है, तो पैरेलल इसे यहाँ पर हम जल्दी से देख लो, अगर यहाँ पर एंगल 25 डिग्री का बन रहा है तो यहाँ भी 25 डिग्री का बनेगा, इतना तो क्लियर है क्योंकि दोनों आपस में अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स हैं, ठीक है। हमसे बताया है कि वही ए बी सी जो है ये वाला 25 डिग्री का है, आपको कैलकुलेट करना है सी ई डी, ये वाला एंगल कैलकुलेट करना है। तो अगर आप यहाँ पे डायरेक्ट इसको सॉल्व करना चाहोगे तो नहीं बनेगा, यहाँ पर आपको एक छोटा सा कंस्ट्रक्शन करना पड़ेगा। आइए समझाता हूँ कि वो क्या है। तो देखो अगर आपको ये सी ई डी फाइंड करना है, ये वाला अगर एंगल फाइंड करना है ना, तो यहाँ पर बीच वाला जो एंगल है ये आपको फाइंड करना पड़ेगा। इसके लिए आप क्या करो कि ओ सी को और ओ डी को ज्वाइन कर दो। तो यहाँ पर मैंने वही लिखा है कि टू फाइंड सी ई डी, हमें अगर सी ई डी फाइंड करना है तो हमको एक छोटा सा कंस्ट्रक्शन करना पड़ेगा जिसमें हम ओ सी को और ओ डी को ज्वाइन करेंगे। अब उससे फायदा क्या होगा वो देखो, अगर मैं इस फिगर को ऐसे घुमाता हूँ, सबसे पहले तो यहाँ पर मैं 25 डिग्री का एंगल लिख देता हूँ, क्योंकि ये मेरा 25 डिग्री का एंगल होगा, क्योंकि ये दोनों पैरेलल लाइन्स हैं। तो यहाँ पर हम लोग इसको <clears throat> बता भी देंगे, डिनोट भी कर देंगे कि ए बी सी जो हमारा एंगल है, एंगल ए बी सी वो इक्वल है हमारे बी सी डी के, एंगल बी सी डी का, और दोनों जो होंगे वो 25 डिग्री के होंगे। क्यों है? क्योंकि अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स है। ये सब आप यहाँ पर लिख लेना, जो कि मैंने पहले लिखा था। ओके, तो ये 25 डिग्री का हो गया ना।
अब क्या करो, इस डायग्राम को थोड़ा सा ऐसे घुमाओ आप, तो आपको क्या दिखेगा कि हमारा ये जो है बी डी एक आर्क है, इस आर्क के द्वारा यहाँ पर मेरा सेंटर में एक एंगल बन रहा है, ये सर्कल का सेंटर है। तो आप देखोगे कि इस आर्क के थ्रू ये हमारा सर्कल में एक सेंटर बना हुआ है, यानी कि यहाँ पर एक एंगल बन रहा है सेंटर में। और हमने क्या पढ़ा है कि कभी भी अगर किसी भी सर्कल के अंदर सेंटर में जो एंगल बनता है ना किसी भी आर्क के द्वारा, तो उन्हीं आर्क से अगर कहीं दूसरे जगह पर एंगल बनता है तो सेंटर वाला एंगल डबल होता है और दूसरे जगह वाला एंगल क्या होता है, आधा होता है। तो अगर आप ध्यान से देखो तो बी डी के थ्रू ही ये देखो ओ डी यहाँ पर एक लाइन गया हुआ है, एक बी से यहाँ पर लाइन गया, तो ये वाला एंगल बना है। साथ ही साथ ये वाला भी जो एंगल है इन्हीं दोनों के द्वारा बना है। देखो बी से ऐसे गया लाइन सी में और ये यहाँ से डी से ऐसे लाइन गया सी में, तो ये भी एंगल जो है वो इसी आर्क के थ्रू बन रहा है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये जो एंगल होगा इसका डबल होगा, सेंटर वाला जो होता है वो डबल होता है और यहाँ पर वाला जो होता है हमारा आधा होता है। इसका जो थियरम है, थियरम हमारा शायद इलेवन या कुछ भी दिया हुआ था, जो भी थियरम दिया हुआ था आप उसको रीड कर लेना, मैंने पिछले वाले वीडियो में उसको डिटेल में समझाया था, ठीक है। वो थियरम भी आपको लिखना पड़ेगा, उस थियरम को थोड़ा सा रट लेना, मैंने कभी रटा नहीं उस थियरम को, बचपन में रटा था एक बार, मेरे ध्यान से उतर जाता है वो बार बार, है ना, थोड़ा सा जो उसके वर्ड्स हैं, बस मैं आपको समझा दिया कि सेंटर में जो बनता है वो ज़्यादा होता है और इसी आर्क से जो यहाँ पर बनता है दूसरी जगह पर सेंटर को छोड़कर कहीं भी बनता है सर्कल में, तो वहाँ पर वो आधा हो जाता है। ओके, तो हम लोग यहाँ पर इसको ऐसे लिखेंगे कि हमारा जो बी ओ डी है, एंगल बी ओ डी वो इक्वल है इसके डबल के, बी सी डी के, double of angle B C D. और ये वाला यहाँ पर आप लोग वही जो थियरम दिया हुआ है आपके बुक में, जो पहला थियरम दिया हुआ है इस एक्सरसाइज का, उसका मुझे नंबर याद नहीं आ रहा, मैं आपको बता ही देता हूँ, एक सेकेंड ना ढूंढ के जल्दी से बता देता हूँ ताकि आपका भी डाउट क्लियर रहे। पिछले वाले वीडियो मैंने आपको वो थियरम डिटेल में समझाया था, ठीक है। मैं बस अभी आपको थियरम दिखा रहा हूँ कहाँ पे है, कहाँ गया कहाँ गया कहाँ गया, थियरम नंबर वन था मेरे हिसाब से, हाँ ये रहा थियरम नंबर वन बेटा। ये देखो ये वाला जो थियरम है ना, पेज नंबर आपको 441 में दिया हुआ है, यही थियरम आपको उतार लेना है। शायद आपको अच्छे से नहीं दिख रहा होगा, ये देखो फोकस कर दिया मैंने, अब अच्छे से दिख रहा है ना। इस थियरम को याद कर लो, ये थियरम आपके बहुत ज़्यादा काम आने वाला है। इसमें वही कहता है कि अगर आपका सेंटर में जो एंगल बन रहा है, यहाँ पर जो एंगल बन रहा है ये डबल होता है यहाँ पर वाले एंगल के। ओके, चलिए अब हम लोग क्वेश्चन में चलते हैं। तो यहाँ पर जो बी सी डी हमारा है ये कितना है, ये हमारा 25 डिग्री का है, तो एंगल बी ओ डी कितना हो जाएगा, टू मल्टीप्लाई ट्वेंटी फाइव, इस तरीके से लिख लो, और 25 का टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो 50 डिग्री आ जाएगा। यानी कि ये जो एंगल बना है ना, ये हमारा 50 डिग्री का बना है। सेम टू सेम उसी तरीके से अगर आप लोग इस आर्क को देखो, ए सी को अगर देखोगे तो ए सी के थ्रू यहाँ पर एंगल बन रहा है हमारा ए ओ सी बन रहा है, और साथ ही साथ ए सी के जो आर्क है इसी से हमारा ये वाला भी एंगल बन रहा है, ए बी सी वाला एंगल भी बन रहा है। तो इसका मतलब ये भी जो एंगल होगा इसका डबल हो जाएगा, तो यह भी हमारा कितने डिग्री का होगा, फिफ्टी डिग्री का हो जाएगा। तो यहाँ पर आप लोग ऐसे भी पूरा फाइंड करके भी निकाल सकते हो और शॉर्ट में इस तरीके से भी लिख सकते हो सिमिलरली, ठीक है। सिमिलरली हमारे पास जो एंगल ए ओ सी बनेगा, एंगल ए ओ सी जो होगा वो भी कितने डिग्री का होगा, तो वो भी 50 डिग्री का होगा। अब ये वाला एंगल और ये वाला एंगल पता चल गया है, हम लोग ये बीच वाला एंगल आसानी से निकाल सकते हैं क्योंकि हम जानते हैं ये तीनों क्या है, एक सीधी लाइन पे स्ट्रेट लाइन में तीनों एंगल बने हुए हैं ना। तो इसको आप लोग ऐसे लिखो कि हमारा एंगल नंबर ए ओ सी जो है उसमें अगर हम लोग प्लस करें ये वाला सी ओ डी अगर प्लस करते हैं एंगल सी ओ डी, और उसमें तीसरा वाला एंगल इधर वाला प्लस करते हैं जिसका नाम है एंगल बी ओ डी, ठीक है। तो इन तीनों को प्लस करने के बाद जो सम निकलेगा वो 180 डिग्री निकलेगा, क्योंकि ये हमारे जो है स्ट्रेट लाइन वाले एंगल हैं। तो angle on straight line detail में लिख लेना, मैं शॉर्ट में स्ट्रेट लाइन इस तरीके से लिख देता हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए। तो ए सी हमारा 50 डिग्री का है, सी ओ डी अपने को पता नहीं है, वही तो निकालना है। अगर वो पता चल गया तो हमारा मेन एंगल पता चल जाएगा। बी ओ डी भी 50 डिग्री का है, इक्वल टू साइड में 180 डिग्री, तो 50 50 100 हो जाएगा। इधर ट्रांसफर करेंगे तो 180 में से 100 माइनस हो जाएगा, तो 180 से माइनस होगा 100 तो हमारा 80 डिग्री आ जाएगा। तो यहाँ सी ओ डी जो निकल गया वो हमारा 80 डिग्री निकल गया। कौन सा 80 डिग्री निकला है? ये वाला जो है ये 80 डिग्री निकला है। अब हम लोग फिर से वही थ्योरम नंबर 1 लगा देंगे कि देखो ये जो हमारा सी डी जो आर्क है, इस आर्क के थ्रू यहाँ पर हमारा एंगल बन रहा है सी ओ डी, और इन्हीं दो इसी आर्क के थ्रू हमारे यहाँ पर भी एंगल बन रहा है जिसका नाम सी ई डी है। तो इसमें हमारा क्या होगा कि जो हमारा एंगल सी ओ डी होगा वो डबल हो जाएगा हमारे एंगल सी ई डी के, ठीक है, यानी सेंटर में जो बनेगा वो डबल रहेगा हमारे जो बाहर में कहीं पे बनता है उसके। तो सी ओ डी हमारा 80 डिग्री का है, इस 2 को इधर ले आओ तो डिवाइड में हो जाएगा, इक्वल टू साइड में एंगल सी ई डी बच जाएगा। तो सी ई डी का वैल्यू यहाँ से 2 का टेबल 40 टाइम पड़ता है तो 80 आता है, तो एंगल सी ई डी जो होगा वो 40 डिग्री का हो जाएगा। तो इस तरीके से आपको इस क्वेश्चन को सॉल्व करना था। ये वाला एंगल जो है 40 डिग्री का है। आई होप आपको ये भी बहुत अच्छे समझ में आ गया होगा। अगर कुछ भी डाउट हो ना तो इंस्टाग्राम और टेलीग्राम का मैंने लिंक दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप अपने डाउट हमसे वहाँ पर पूछ सकते हो। चलिए अब जो अगला क्वेश्चन है जल्दी से उसे सॉल्व कर लेते हैं। तो देखो नाइन्थ वाले क्वेश्चन में हमसे बोला जा रहा है कि यहाँ पर जो फिगर बना हुआ है इसमें ए बी और सी डी जो है स्ट्रेट लाइन है, एकदम सीधी लाइन है, ये वाली सी डी और ये वाली A B, through through lines है ना, जो थ्रू द सेंटर ओ, यानी ये जो स्ट्रेट लाइन्स हैं ये सेंटर ओ से गुजर रही है। अब यहाँ पर जो एंगल बन रहा है ए ओ सी, ये वाला ये 80 डिग्री का है। सी डी ई जो बना हुआ है यहाँ पर ये आपको 40 डिग्री दिख रहा होगा। आपको दो एंगल फाइंड करने हैं, पहले तो डी सी ई फाइंड करना है ये वाला एंगल, और दूसरा हमारा ए बी सी कौन सा होगा, ए बी सी यानी कि ये वाला एंगल। तो अगर आपने डी सी ई फाइंड कर लिया ना तो ये बहुत आसानी से फाइंड हो जाएगा। हम लोग को पहले इसे फाइंड करना है। आइए कैसे फाइंड करेंगे मैं आपको जल्दी से कॉपी में समझा देता हूँ। तो देखो सबसे पहले हम लोग क्या करने वाले हैं कि ये जो हमारा एंगल है डी सी ई इसे फाइंड करेंगे। अब इसे फाइंड करने के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं भाई, तो अगर हमारे पास देखो ये एक ट्रायंगल है जिसका नाम सी डी ई आपको दिख रहा होगा, ये ट्रायंगल दिख रहा है, इसमें डी वाला एंगल हमारे पास दिया ही हुआ है। अगर हम ई को फाइंड कर लें तो हम लोग फिर एंगल सम प्रॉपर्टी लगा करके सी भी फाइंड कर सकते हैं। तो ई कैसे फाइंड किया जाएगा, तो वो भी बहुत आसान है। हमसे क्या कहा गया था कि ये जो हमारा लाइन है सी डी जो है वो एक स्ट्रेट लाइन है जो कि सेंटर ओ के मतलब ओ से होकर गुजर रहा है। इसका मतलब कि क्या होगा, ये मेरा एक डायमीटर हो जाएगा, ठीक है। और हम लोग क्या जानते हैं कि जो डायमीटर होता है वो सर्कल को दो सेमी सर्कल में डिवाइड कर देता है। और दूसरा रूल क्या है कि जब कभी भी कोई सेमी सर्कल में एंगल बनता है तो वो क्या होता है, 90 डिग्री का होता है, राइट एंगल होता है। तो देखो ये जो सी डी है ये हमारा इस सर्कल को दो पार्ट में डिवाइड कर दिया, एक इधर और एक इधर। तो यहाँ सी से लेकर के ई तक गया है और डी से फिर ई तक गया है, यानी कि ये जो हमारा एंगल होगा ये हंड्रेड परसेंट राइट एंगल ही होगा, वो हमारा जो थ्योरम नंबर सेकेंड था उसके अकॉर्डिंग। तो हम लोग डायरेक्ट इसमें लिखेंगे कि इन ट्रायंगल, या फिर डायरेक्ट लिख दो आप लोग कि जो हमारा एंगल सी ई डी है, ठीक है, angle C E D is equal to 90 degree. और ये 90 डिग्री क्यों हुआ, क्योंकि angle in right, angle in semi circle, तो एंगल इन सेमी circle. Okay, semi circle बनने वाला एंगल, इसीलिए हमारा 90 डिग्री हो गया। यहाँ पर मैं 90 लिख देता हूँ। अब हम लोग लेते हैं पूरा ट्रायंगल को, सी डी ई को। तो यहाँ पर आप लोग लिखो इन ट्रायंगल सी डी ई। अब इस ट्रायंगल में मैं कंप्लीट पूरा पूरा नाम नहीं दे रहा हूँ, आप लोग टीचर बोलेंगे तब आप पूरा डिटेल में नाम लिखना, मैं शॉर्ट में लिख रहा हूँ कि हमारा जो एंगल नंबर सी है जो अपने को फाइंड करने के लिए दिया हुआ है, इसका नाम क्या दिया हुआ था भाई क्वेश्चन में, हमारा क्वेश्चन का आ गया डी सी ई दिया हुआ था ना, इसका नाम मैं कहीं भी लिख देता हूँ डी सी ई, इस तरीके से दिया हुआ है ये वाला एंगल का नाम। ओके, तो हमारा ये एंगल सी हो गया, डी सी ई दिया हुआ है, आप इसको ई सी डी भी लिख सकते हो, बीच में बस सी आना चाहिए, ध्यान रखना, प्लस एंगल डी और प्लस एंगल ई, ठीक है। इन तीनों का अगर अपन सम करेंगे तो 180 डिग्री आएगा। तो यहाँ से अपने को डी का और ई का वैल्यू पता ही है, डी का 40 है और ई का वैल्यू 90 है, तो यहाँ पर आप लोग लिखो 40 प्लस में 90 इक्वल के उस साइड में 180 और इधर एंगल नंबर सी रहने दो। अब इन दोनों को ऐसे प्लस करोगे तो कितना आ जाएगा, 90 और 40 130 आ जाएगा। 130 को उधर ट्रांसफर करेंगे तो 180 में से 130 माइनस हो जाएगा, तो आ जाएगा हमारा 50 डिग्री। तो हम लोग डायरेक्ट यहाँ पर लिखते हैं एंगल डी सी ई जो होगा, ये सी वाले को मैं पूरा नाम दे देता हूँ यहाँ पर, वो हमारा 50 डिग्री का हो जाएगा। समझ में आया ना कैसे होगा, ये दोनों प्लस होकर इधर ट्रांसफर होंगे और माइनस हो जाएंगे। तो ये जो मेरा एंगल है ये यहाँ से फिफ्टी डिग्री निकल गया। अब हम लोग इसको कैसे निकालें, ये तो पहला वाला फाइंड हो गया हमारा, फर्स्ट क्वेश्चन सॉल्व हो गया। अब सेकंड वाला जिसका नाम सी बी डी या फिर क्या दिया हुआ था, जो भी दिया होगा, ए बी सी दिया हुआ था सेकंड इसके एंगल का नाम, ठीक है। तो अब इसको कैसे फाइंड किया जाए, तो इसमें भी देखो बहुत सिंपल है, ये वाला एंगल अपने को पता ही है। अगर हम लोग ये ट्रायंगल देखें सी ओ बी या फिर बी ओ सी अगर हम लोग नाम दें इस ट्रायंगल का, तो अगर हमको इसमें इस एंगल का पता चल जाए और ये एंगल पता चल जाए, यानी ये तो पहले से पता है, तो ये दो एंगल पता चल जाएंगे, तो थर्ड वाला फिर हमारा एंगल सम प्रॉपर्टी से निकल जाएगा। ये हमारा जो है ना, ये हमारा एंगल सम प्रॉपर्टी कहलाता है। आप चाहो तो इस तरीके से लिख भी सकते हो, angle sum property of a triangle, ठीक है। मैं शॉर्टकट में प्रॉपर्टी इस तरीके से लिख देता हूँ। ओके, तो अब ये वाला एंगल कैसे फाइंड किया जाए, तो हमसे एक और चीज़ कहा गया था क्वेश्चन में कि जो ए बी है वो भी स्ट्रेट लाइन है, और हम जानते हैं जो लीनियर पेयर होता है स्ट्रेट लाइन में जो एंगल बनते हैं उन दोनों का सम 180 डिग्री होता है। तो अगर इधर 80 है तो इधर हमारा क्या होगा, 100 डिग्री होगा। इसको लिखना भी पड़ेगा थोड़ा सा, तो इसको हम ऐसे लिखेंगे कि A O C angle A O C plus में सी या फिर बी ओ सी, इसका बी ओ सी नाम दे देता हूँ, थोड़ा मैचिंग मैचिंग अच्छा लगेगा। A O C plus B O C जो होगा वो 180 डिग्री होगा, क्योंकि ये हमारे लीनियर पेयर के नाम से हम इसको जानते हैं, आप लोग स्ट्रेट लाइन वाले भी नाम से लिख सकते हो। तो ये लीनियर पेयर है इसीलिए हमारा 180 होगा। तो ए ओ सी हमारा 80 डिग्री है, प्लस में angle B O C equal to हो जाएगा 180 डिग्री। तो यहाँ से बी ओ सी निकालने के लिए ए ओ सी को इधर ट्रांसफर करेंगे, यानी 80 को ट्रांसफर करेंगे तो 180 में से 80 माइनस हो जाएगा तो 100 आ जाएगा। तो डायरेक्ट लिख दो angle B O C equal to hundred degree, जैसे कि मैंने आपको ओरली ही समझा दिया था। तो ये वाला 100 निकल करके आया है। अब हम लोग ये जो है ना ट्रायंगल इसका यूज़ करेंगे बी ओ सी का। तो यहाँ पर लिखो आप लोग इन ट्रायंगल बी ओ सी, थोड़ा अच्छे से आ रहा है ना, ब्लरी तो नहीं आ रहा है, ठीक है, वीडियो में अच्छे से आ रहा है। तो ट्रायंगल बी ओ सी के अंदर हमारा जो एंगल सी है उसमें हम लोग अगर प्लस करेंगे ये वाला एंगल जिसका नाम बी ओ सी है, ठीक है, और प्लस करेंगे ये वाला एंगल जिसका नाम बी है, जिसको क्वेश्चन हमको ए बी सी नाम दिया हुआ था, तो तीनों का सिम फिर वही 180 डिग्री आएगा क्योंकि हमारा एंगल सम प्रॉपर्टी है। तो सी का वैल्यू 50 डिग्री, बी ओ सी का वैल्यू हंड्रेड डिग्री प्लस में angle number B equal to side में वन एटी डिग्री। ये दोनों प्लस होंगे तो हमारा वन हंड्रेड फिफ्टी आ जाएगा, वन हंड्रेड फिफ्टी के माइनस में हो जाएगा तो हमारा एंगल बी यानी जिसका नाम ए बी सी दिया हुआ है क्वेश्चन में, ये हो जाएगा वन एटी माइनस में वन हंड्रेड फिफ्टी इक्वल टू हो जाएगा हमारा ए बी सी कितना, ये हो जाएगा थर्टी डिग्री। तो इस तरीके से आपको इस क्वेश्चन को सॉल्व करना था। स्टेप बाय स्टेप एक एक चीज़ को जोड़ते जाइए आपस में, आपका लास्ट वाला जो एंगल है ऑटोमेटिकली निकल जाएगा। आई होप आपको ये भी बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। चलिए इस वीडियो का भी जो लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन उसे कर लेते हैं। उसके बाद के जो क्वेश्चन रहेंगे ना उसे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। सो टेंथ नंबर का जो क्वेश्चन है उसमें एकदम डायग्राम हमारा सिंपल से बना हुआ है और जैसा डायग्राम है वैसे ही मैं इसको आपको सॉल्व करना सिखाऊंगा। इसमें बोल रहा है कि हमारा ओ सेंटर है, ठीक है, जो एंगल ए ओ बी बन रहा है यहाँ पर ये फोर्टी डिग्री का है और ये जो इधर एंगल बना हुआ है ये वाला जिसका नाम बी डी सी है ऐसे साइड में, ये हंड्रेड डिग्री का है। अपने को ओ बी सी फाइंड करना है, ओ बी सी यानी कि ये वाला एंगल फाइंड करना है। तो अगर ये एंगल पता चल जाए तो ये एंगल हम लोग आसानी से निकाल सकते हैं। अब इस एंगल को कैसे निकालेंगे, यानी इस एंगल को कैसे निकालेंगे पहले वो समझने वाली बात है। आइए समझाता हूँ। तो देखो यहाँ पर हमने डायग्राम बना लिया है। अगर आप ध्यान से देखो तो हमारा ए बी एक आर्क है, इस तरीके से आर्क है ना, और हम क्या जानते हैं कि आर्क अगर कोई हो उसके द्वारा जो हमारा सेंटर में एंगल बनता है वो क्या होता है, डबल होता है। अगर इसी आर्क से कहीं दूसरे जगह पर एंगल बने तो हम लोग नॉर्मली उसको इधर देखते हैं, लेकिन यहाँ पर भी तो बन रहा है ना, ये जो एंगल बना है इसी आर्क से तो बना। ध्यान दो आप लोग, ए से निकल करके गया है सी में और बी से भी निकल करके गया है सी में, तो इसका मतलब कि ये एंगल जो होगा ये भी इस आर्क से बना हुआ है और ये एंगल भी इसी आर्क से बना हुआ है। बस फर्क ये है कि ये सेंटर में बना हुआ है और ये सर्कल में बना हुआ है। तो जो सेंटर में बनता है वो डबल होता है सर्कल के किसी भी दूसरे पार्ट में बनने वाले से। तो अगर ये फोर्टी है तो इसका मतलब ये ट्वेंटी डिग्री का होगा, खेल खत्म। अगर ये निकल गया तो अब तुरंत ये निकल जाएगा। अगर ये ट्वेंटी है तो ये हमारा हंड्रेड और ट्वेंटी वन हंड्रेड ट्वेंटी हो जाएगा, तो इसका मतलब ये सिक्सटी डिग्री का होगा, तभी ना one hundred twenty plus sixty one eighty आएगा, तो ये हमारा सिक्सटी डिग्री का होगा। एकदम एक मिनट में बन गया क्वेश्चन। अब लिखना कैसे वो बता देता हूँ। तो सबसे पहले तो आप लोग इसको ऐसे लिखोगे कि हमारा जो एंगल ए ओ बी है वो जो होगा डबल होगा आ, किसके भाई, तो हमारा मैं कौन सा एंगल बताया था भाई अभी, हाँ ये वाले एंगल के, एंगल ए सी बी के, एंगल ए सी बी का ये डबल हो जाएगा। तो क्यों होगा, तो वही हमारा जो थियरम नंबर वन दिया हुआ था वो आपको याद करके थोड़ा सा उसको अपने लैंग्वेज में बना लेना और उसको यहाँ पर आप लोग लिख देना, ठीक है। तो अब हमारा ए ओ बी जो है वो फोर्टी डिग्री है, ये टू के इधर लिया तो डिवाइड में हो जाएगा, इक्वल टू साइड में एंगल ए सी बी बच जाएगा, तो ये निकल जाएगा यहाँ से twenty degree, twenty degree equal to angle A C B. अब यहाँ पर हमारा ए सी बी यानी ये वाला ए सी बी नाम है ना, हाँ ए सी बी नाम है, तो ये वाला एंगल हमारा ट्वेंटी डिग्री निकल गया यहाँ से। अब हम लोग यहाँ पर ट्रायंगल का यूज़ कर लेते हैं बी सी डी का, जिसमें हम लोग लिख दो इन ट्रायंगल बी सी डी। अब इस ट्रायंगल में हमारे पास ये जो हमारा ये एंगल जो है जिसका नाम बी डी सी दिया हुआ था, मैं पूरा पूरा नाम लिख ही देता हूँ, लास्ट क्वेश्चन है, उसमें प्लस करेंगे ये वाला एंगल जिसका नाम अभी हमने निकाला ए सी बी, और उसमें प्लस करेंगे हम लोग ये वाला एंगल जिसका नाम सी बी डी है, एंगल सी बी डी, क्योंकि इसका नाम हमारे पास देखो आप डी बी सी भी दे सकते हो, सी बी डी भी दे सकते हो, जो भी दे दो कोई दिक्कत नहीं है। इक्वल हो जाएगा हमारा वन एटी डिग्री का तीनों एंगल का, इसको भी हम लोग लिख देते हैं यहाँ पर, एंगल सम प्रॉपर्टी है ये हमारा, ठीक है। तो इसका वैल्यू अपने पास कितना डिग्री है भाई बी डी सी का, ये हंड्रेड डिग्री है, प्लस में ए सी बी का हमने ट्वेंटी डिग्री निकाल लिया, प्लस एंगल सी बी डी, ठीक है, इक्वल टू साइड में वन एटी डिग्री। तो हंड्रेड और ट्वेंटी वन हंड्रेड ट्वेंटी हो जाएगा, उसको उधर ट्रांसफर कर दो, तो यहाँ से C B D equal to हो जाएगा वन हंड्रेड एटी माइनस में one hundred twenty, sorry one hundred twenty ये वाला। तो इधर हमारा हो जाएगा सी बी डी कितने डिग्री का, ये हो जाएगा हमारा सिक्सटी डिग्री का। तो इस तरीके से आपको इस क्वेश्चन को सॉल्व करना था। देखा जैसे डायग्राम सिंपल था वैसे क्वेश्चन भी सॉल्व होगा, बस बच्चे लोग कंफ्यूज कहाँ पे होते हैं पता है इस क्वेश्चन में, उन लोग इधर ढूंढने लगते हैं कि अरे यार ये तो सेंटर में बन रहा है तो इसमें तो इन दोनों का रिलेशन है नहीं। लेकिन ध्यान से देखो तो ये हमारे ये दोनों एंगल जो है सेम आर्क से बन रहे हैं, बस सेंटर में और एक सर्कल में। तो इस तरीके से हमारा क्वेश्चन नंबर टेन तक सॉल्व होगा बच्चा लोग। अगर आपको कुछ डाउट हो तो इंस्टाग्राम टेलीग्राम के थ्रू पूछ सकते हो। चलिए अब मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वाले वीडियो में, जहाँ पर जो आगे क्वेश्चन हैं उन्हें मैं आपको इसी तरीके से बेसिक कॉन्सेप्ट के साथ समझा दूंगा। Thank you for watching.